नमस्कार दोस्तों, Jayaa Knitting चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों देखिए, आज मैं इस तरीके का लीव्स वाला पैटर्न आपके लिए लेके आई हूँ और ये बटन पट्टी के रूप में मैंने यूज़ किया हुआ है। तो और ये बनकर बहुत ही सुंदर भी लग रहा है। तो चलिए इसको किस तरीके से बनाते हैं आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो डिज़ाइन है हमारा, ये शुरू के हमारी फाइव नीडल्स में डलेगा। तो सबसे पहले हमको इसको बनाने के लिए हम ये देखिए, जो शुरू के दो फंदे हैं इनको हम दो नीडल छोड़कर इधर को शिफ्ट कर लेंगे इस तरीके से। देखिए ये दो नीडल मैंने खाली कर दी हैं। अब हमने ये वाली जो नीडल है, तीसरी वाली नीडल है, इसको बीच में शिफ्ट करना है। इसके एक नीडल इधर हमने खाली छोड़ना है और एक इधर खाली छोड़ना है। अब हम दो बार कैरेज चला लेंगे। ये सॉरी दोस्तों, ये जो हमारे नीडल हैं इनको भी हम आगे को कर लेंगे, इनको हम बीन लेंगे। ये हमने जाली बनानी है यहाँ पे इस तरीके से। देखिए अभी हमारा ये छूट गया था तो हमने इसको इस तरीके से बना लिया, लेकिन हम इनको आगे को कर लेंगे। अब देखिए अभी हमने दो फंदे उधर साइड करे थे दो नीडल के। अब हम तीन फंदों को दो नीडल उधर कर लेंगे, दो नीडल छोड़ के इधर कर ली है। और ये जो हमारी बीच वाली बीच वाला फंदा है, इसको भी हम एक फंदा इधर शिफ्ट कर लेंगे और इसके एक नीडल इधर खाली कर लेंगे, एक इधर खाली कर लेंगे और जो हमारे हमने पीछे फंदे करे हैं उनको फिर से आगे को कर लेंगे और दो बार कैरेज चला लेंगे इस तरीके से। अब हमारी दो जाली बन गई हैं। ये देखिए अब हमारे ये जो मिडिल वाला फंदा है इसके इधर चार फंदे बन गए हैं। तो हमने अब ये चार फंदों को दो फंदों, दो नीडल के बाद उधर को शिफ्ट कर लेना है। ये देखिए, और ये जो मिडिल वाला फंदा है इसको फिर से एक नीडल छोड़कर इधर शिफ्ट कर लेंगे और इसके एक नीडल इधर से खाली हो जाएगी, एक नीडल इधर से खाली हो जाएगी और इन नीडल्स को भी आगे को कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये हमारी एक दो तीन जाली बन गई है। और ये वाला जो फंदा है हमारा, ये देखिए इसके बाद जो दो फंदे इधर थे और दो फंदे इधर थे, तो इसके बाद एक दो तीन चार पांचवा फंदा ये है, एक दो तीन चार पाँच, ये पांचवा फंदा है। इसको हम पूरा निकाल कर सीधा सीधा बीन लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम इनको खोल लेंगे और फिर यहाँ पे से हमारा सीधा सीधा फंदा फिर से हम इसको ऐसे उल्टी साइड से सीधा सीधा ऐसे बिन लेते हैं। देखिए पूरा। अब देखिए दोस्तों, अब हमारी तीन जाली कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने क्या करना है, अब हम एक एक फंदा जो हमारा ये मिडिल वाला फंदा है इसके बाद का एक लेफ़्ट साइड से फंदा इसमें डाल लेंगे और एक राइट साइड से निकाल कर इसमें डालेंगे। और ये जो दो हमारी निडल खाली हो चुकी हैं इनको भी हमने आगे को शिफ्ट कर लेना है। तो पहले हम इसको आगे को शिफ्ट कर लेंगे। पहले हम दोस्तों देखिए दो दो निडल उधर आगे को बढ़ा रहे थे लेफ़्ट साइड को, अब हमने दो दो निडल राइट साइड को इधर को बंद करनी है। ये देखिए चार फंदे हमारे इधर बंद हो गए। अब हमने दो बार कैरी चला लेना है। इसी तरीके से देखिए ये हमारा मिडिल वाला फंदा है। अब हम एक लेफ़्ट साइड से निकाल कर इसमें डाल लेंगे और एक राइट साइड से निकाल कर, और फिर इन तीनों को राइट साइड को शिफ्ट कर लेंगे इधर को। अब हमारे पास पहले इधर चार थे, अब हमारे पास तीन फंदे बचे हैं, इनको भी हम राइट साइड को ही शिफ्ट कर लेंगे और फिर से दो बार कैरेज चला लेंगे। फिर से देखिए दोस्तों, अब हमारे पास ये जो मिडिल का फंदा, उसके बाद तीन फंदे इधर बचे, तीन फंदे इधर बचे। तो हमने क्या करना है, एक एक फंदा फिर से हम एक लेफ़्ट साइड से ले लेंगे और फिर एक राइट साइड से ले लेंगे और फिर इनको राइट साइड को डाल लेंगे तीनों को। अब ये हमारे पास दो फंदे बचे और इनको हम दो नीडल इधर शिफ्ट कर लेंगे। फिर से हम दो बार कैरेज चला लेते हैं। और देखिए दोस्तों, ये हमारे पास फिर से पांच फंदे बच चुके हैं। ये हमारा जो है पांचवा फंदा है, एक दो तीन चार पाँच, और शुरू में हमको पांच ही फंदों की ज़रूरत होती है इसमें। और ये जो हमारा पांचवा फंदा है इसको फिर से हम इतना खोलकर फिर से सीधा सीधा बीन लेंगे और यहाँ पर हमारा एक डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। मैं एक बार फिर आपको रिपीट करवा देती हूँ दोस्तों। देखिए शुरू में हमने क्या करना है, दो फंदे यहाँ से निकाल कर इनको दो नीडल छोड़कर आगे को शिफ्ट कर लेने हैं। और जो हमारी बीच वाली नीडल है इसके तीसरा फंदा, इसको हम एक नीडल छोड़कर इधर शिफ्ट कर लेंगे और इसमें हमने दो जाली बना लेनी और जो हमने नीडल पीछे करी है उनको हम आगे को कर लेंगे। ये देखिए अब हमारा एक फंदा बढ़ चुका है। पहले हमने दो फंदे उधर करे थे, अब हम तीन फंदों को आगे को शिफ्ट कर लेंगे दो नीडल के बाद इस तरीके से। और जो ये बीच वाली नीडल है इसको हम एक नीडल छोड़कर इधर शिफ्ट कर लेंगे और इसके दोनों साइड एक एक जाली बन जाएगी।
ये देखिए दोस्तों, अभी हमने तीन फंदे शिफ्ट करे, अब हम चार फंदों को शिफ्ट कर लेंगे। हमेशा हमने दो नीडल छोड़कर ही शिफ्ट करना है। ये देखिए देखिए दोस्तों, इस तरीके से इसके इधर लेफ़्ट साइड से भी और राइट साइड से भी एक एक नीडल हमने खाली कर लेने हैं। फिर हम फिर से दो बार कैरेज चला लेंगे और हमारी तीन जाली वन टू थ्री जालियाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमने फंदे बंद करने तो हम एक लेफ़्ट साइड से और एक राइट साइड से इसको मिडिल वाले नीडल में डालकर इधर शिफ्ट कर लेंगे राइट साइड को। अब हमारी दो नीडल खाली हो चुके हैं और हमारे पास चार फंदे इधर हैं और हम इनको चारों को इन दोनों में आगे को लेते हुए शिफ्ट कर लेंगे और दो बार कैरेज चला लेंगे। फिर से हमने ये देखिए हमारा मिडिल वाला फंदा है, इसके एक लेफ़्ट साइड से और एक राइट साइड से लेकर इन दोनों को फिर हम राइट साइड में शिफ्ट कर लेंगे। और ये जो तीन फंदे बचे हैं इनको हम, इनको भी लेफ़्ट साइड को शिफ्ट, राइट साइड को शिफ्ट कर लेंगे। देखिए अब फिर हमने ये देखिए इस तरीके से फिर से एक एक फंदा इधर शिफ्ट कर लेना है और इन तीनों को ही फिर से हम राइट साइड में शिफ्ट कर लेंगे और ये दो नीडल जो बची हैं इनको भी हम राइट साइड को शिफ्ट कर लेंगे और ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। इसी तरीके से हम पूरा डिज़ाइन बना लेंगे और यहाँ से one two three four five, ये जो हमारी फाइव वाली नीडल है हम इसको खोलकर उल्टी साइड से सीधा सीधा बिन लेंगे पूरा। ये देखिए इस तरीके से हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, और ये हमारा लीफ वाला पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरीके से हम इसको पूरा बनाते हुए चले जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, बनकर बहुत ही सुंदर लग रहा है ये इस तरीके से। और इसमें हमारे होल भी बने हुए हैं। जब हमको बटन लगाना है तो हमको होल बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी में ही हम अपने बटन को डाल सकते हैं। तो दोस्तों, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। धन्यवाद।